नमस्कार दोस्तों, जो भी कुछ afghanistan के अंदर हो रहा है इसको लेकर अब थोड़ी सी चिंता बढ़ती जा रही है, क्योंकि स्पेशली आपको पता होगा थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त ये बस आने ही वाला है पाँच छः दिन के अंदर। तो यहाँ पर अब कोशिश ये हो रहा है कि जो ट्रूप्स हैं अमेरिका के, क्या वो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त के बाद रुक सकते हैं कि नहीं, क्योंकि अभी भी बड़ी संख्या है जो कि afghanistan से बाहर जाना चाहती है। तो बहुत सारे ऐसे देश हैं जो उनको बाहर निकालने में लगे हुए हैं, लेकिन taliban ने एक प्रकार से वार्निंग दे दी है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त के बाद हम कुछ भी सहन नहीं करेंगे और इसका कॉन्सिक्वेंसेस काफी बुरा हो सकता है। तो इन सारे चीजों के बीच एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आई कि जो अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी है CIA, इसके जो चीफ हैं उन्होंने कल यहां पर Kabul में मुलाकात की है taliban के टॉप लीडर के साथ, बरादर आपने सुना होगा। तो यहां पर हम इसकी चर्चा करेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा था, और साथ ही साथ ये जो पर्सन है बरादर, ये काफी इंपॉर्टेंट है taliban के पर्सपेक्टिव से। इसके बारे में भी मैं आपको बहुत से इंटरेस्टिंग चीजें बताऊंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है। वहां पर जाके आप हमारे जितने भी कोर्सेज हैं UPSC, स्टेट पीसीएस, बैंकिंग, बहुत ही कम दाम पर अवेल कर सकते हैं। तो जल्दी से जाइए, इस मौके का फायदा उठाइए। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है, हम क्यों इसकी चर्चा कर रहे हैं। मैं आपको बोल रहा था कि जो अमेरिकन स्पाई एजेंसी है CIA, इसके जो चीफ है उनका नाम है विलियम बर्न्स। तो उनके द्वारा यहां पर एक मुलाकात की गई है, secret meeting हुई है taliban के लीडर Abdul Ghani Baradar के साथ। Kabul के अंदर ये सब कुछ हुआ है ऐसा बताया जा रहा है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब से Kabul के ऊपर कैप्चर किया है taliban ने, तो उसके बाद से पहली इतनी बड़ी हाईएस्ट लेवल की फेस टू फेस मीटिंग हुई है। ये कोई फोन कन्वर्सेशन नहीं है, ये फेस टू फेस एनकाउंटर है आप कह सकते हो, जब Kabul के अंदर खुद गए हैं CIA के चीफ और यहां पर बातचीत की गई है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो पर्सन है CIA के चीफ हैं विलियम बर्न्स, ये यूएस प्रेसिडेंट के one of the most experienced diplomats हैं। और जहां तक बरादर की बात है, वो taliban के पॉलिटिकल ऑफिस के हेड हैं, मतलब जो भी पॉलिटिकल डिसीजन वगैरह लेना है वो बरादर के द्वारा ही लिया जाता है। इनफैक्ट आपको याद होगा कतर के अंदर जो भी कुछ हो रहा था, जो भी बातचीत हो रही थी, एग्रीमेंट होना था, वो सब कुछ इसी के द्वारा देखा गया है। तो यहां पर अब सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये मीटिंग्स क्यों चल रही है, क्या हो रहा है एग्जैक्टली। देखिए यहां पर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर बहुत सारा प्रेशर आ रहा है बाकी देशों के द्वारा, जैसे यूके हो गया, जर्मनी हो गया, तो यूरोप के बहुत सारे देशों के द्वारा प्रेशर आ रहा है कि अगस्त थर्टी वन का ये जो डेडलाइन है यूएस ने लगाया था कि हमारे फोर्सेज निकल जाएंगे, इसको फर्दर एक्सटेंड किया जाए, क्योंकि जैसा मैं आपको बता रहा था कि थाउजेंड्स ऑफ पीपल अभी भी इवैक्यूएट होने हैं वहां पर, उनके खुद के सिटीजन्स होने हैं। इसके अलावा कई सारे अफगान नेशनल्स ऐसे हैं जिन्होंने डायरेक्टली मदद की थी अमेरिका को, या फिर और भी जो सिक्योरिटीज एजेंसी हैं, जो नेटो के फोर्सेज हैं, उनको मदद की थी, तो उनकी जान को खतरा है, तो उनको भी वहां से बाहर निकालना है। तो ये सारी चीजें पॉसिबल नहीं है कि अगस्त थर्टी वन के डेडलाइन में हो सके। और इसीलिए मैं आपको बता दूं कि जी सेवन जो कंट्रीज की मीटिंग है, आपको पता है इसकी जो प्रेसिडेंटशिप है वो इस समय यूके के पास है। तो यहां पर बोरिस जॉनसन ऐसा बोला जा रहा था कि वो बातचीत करेंगे और ट्यूसडे को मीटिंग हुई थी जी सेवन कंट्रीज की और वहां पर उनके द्वारा एग्री किया गया है सभी मेंबर्स के द्वारा कि ये जो पर्टिकुलर डेडलाइन है थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त का, इसको एक्सटेंड करना ही पड़ेगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, taliban ने पूरी तरह से वार्निंग दे दी है कि इसका कॉन्सिक्वेंसेस काफी बुरा हो सकता है। जी हां, आप देख सकते हो कतर के अंदर एक स्पोक्स पर्सन है सुहेल शहीन, उनके द्वारा मंडे को ही बयान आया था कि एक्सटेंड करने का मतलब यह है कि they are extending their occupation, क्योंकि taliban ऐसा मानता है कि वेस्ट, वेस्ट कंट्रीज ने ऑक्यूपाई किया हुआ था afghanistan के अंदर और वो फर्दर अगर थर्टी फर्स्ट अगस्त के बाद भी अपना प्रेजेंस रखते हैं, चाहे Kabul एयरपोर्ट या फिर afghanistan पर कहीं भी, तो ये एक प्रकार से ऑक्यूपेशन माना जाएगा और ये हमारे लिए रेड लाइन है और इसका जो कॉन्सिक्वेंसेज है वो बहुत बुरा हो सकता है। ये, ये यहां पर वार्निंग दी जा रही है डायरेक्टली taliban के द्वारा। और साथ में आपको यह भी समझना है कि taliban ने जितने भी अफगान नेशनल्स हैं उनको रोक दिया है, उनको अलाउ नहीं कर रहे हैं एयरपोर्ट के अंदर घुसने में, पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है। सिर्फ और सिर्फ जो फॉरेन नेशनल्स हैं उन्हीं को अलाउ किया जा रहा है एयरपोर्ट में एंटर करने के लिए, अदरवाइज किसी और को नहीं किया जा रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है और कहीं ना कहीं यहां पर ये जो मीटिंग्स हैं उसी से रिलेटेड आपको देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन ये आता है कि इस मीटिंग के अंदर डिस्कस क्या हुआ। देखिए, मीटिंग के अंदर डिस्कस क्या हुआ अगर ये मुझे पता चल जाता तो फिर, फिर अमेरिका की ये स्पाई एजेंसी CIA, CIA नहीं रहती, राइट। तो यहां पर जो रिपोर्ट्स के आधार पर खबर आई है उसमें यह बताया जा रहा है कि एक्सटेंशन को लेकर शायद बातचीत नहीं हुई होगी, क्योंकि ये ऐसा बयान इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि आप समझिए यहां पर taliban ने पूरी तरह से मना कर दिया है थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त, तो, तो अमेरिका कहीं से भी जब तक उसको फाइनल अप्रूवल नहीं मिल जाएगा taliban से तो वो दिखाएगा नहीं ऐसा कि देखिए यहां पर हमने इसको लेकर चर्चा की है। इसके अलावा बताया जा रहा है कि जन-, जनरल जो चीजें हैं, टेररिस्ट थ्रेट हो गया, इवैक्यूएशन का ऑपरेशन हो गया, इसको लेकर कहीं ना कहीं बातचीत हुआ होगा। और साथ ही साथ यहां पर जो भी सुसाइड अटैक्स वगैरह होते हैं या फिर जो इस्लामिक स्टेट है वो हमला कर सकता है, यहां पर इस्लामिक स्टेट का भी आपको रोल समझना है थोड़ा सा, क्योंकि taliban और इस्लामिक जो स्टेट है उसके बीच में नहीं बनती है। afghanistan के अंदर जो इस समय प्रेजेंस चल रहा है, क्योंकि इराक सीरिया वहां से तो काफी हद तक कम हो गए हैं, इस्लामिक स्टेट खत्म ऑलमोस्ट हो गया है, लेकिन afghanistan के अंदर इस्लामिक स्टेट का प्रेजेंस बना हुआ है। तो taliban और इस्लामिक स्टेट में कभी भी आपस में नहीं बनती है और दोनों के बीच में आपको समय-समय पर वॉर जैसा माहौल देखने को मिलता है। और साथ ही साथ जो इस्लामिक स्टेट है वो आरोप लगाता है taliban के ऊपर कि आप तो बहुत ही मॉडरेट हो, हमें तो और भी ज्यादा तबाही मचानी चाहिए, आप जो कर सकते थे वो नहीं कर रहे हो। तो इस्लामिक स्टेट कहता है कि आप और ज्यादा यहां पर प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की कोशिश करो। तो दोनों के बीच में मतभेद देखने को मिलेगा। तो हो सकता है कि ये जो मीटिंग है, अ, CIA चीफ और taliban के बीच में, इसको लेकर भी हुआ होगा, इस्लामिक स्टेट का मुद्दा क्या होगा, क्योंकि ये लोग भी और प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। यहां पर आपको समझना है कि taliban को भी कहीं ना कहीं कोऑपरेशन चाहिए इंटरनेशनल कम्युनिटी से। नाइनटीन नाइंटीज़ में जब एक प्रकार से आइसोलेट हो गया था taliban, वो उस चीज को रिपीट नहीं करना चाहता। इसी की वजह से आप देखने को मिल रहा होगा कि taliban की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो यहां पर बातचीत करने के लिए थोड़ा बहुत रेडी है इंटरनेशनल कम्युनिटीज के साथ, और साथ ही साथ उन्होंने अर्ज भी किया है कि जो एम्बेसीज हैं अलग अलग देशों की वो afghanistan के अंदर बनी रहे। आपको पता है ज्यादातर देशों ने अपनी एम्बेसीज से जितने भी स्टाफ हैं उसको तो विड्रॉ कर लिया है। तो ये प्रेजेंट में सिचुएशन चल रहा है। लेकिन जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि मैं आपको इस पर्सन के बारे में बताऊंगा, Abdul Ghani Baradar, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हो जाते हैं। मैं आपको बताता हूं कैसे। 1968 में इसका जन्म होता है, ठीक है। ये taliban का पॉलिटिकल लीडर है, टॉप पॉलिटिकल लीडर। जो भी डिसीजन लेना है पॉलिटिक्स से रिलेटेड taliban का क्या होगा वो इसी के द्वारा लिया जाता है। 1980s में अगर आप देखोगे तो मोहम्मद उमार और ये जो बरादर है दोनों ने मिलकर सोवियत के खिलाफ लड़ा था, और ये 1994 में ये दोनों उमार और बरादर दोनों मिलकर ही इन्होंने taliban को फाउंड किया था। तो इसी की वजह से बरादर इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि उमार तो मारा गया आगे चलकर, ये खत्म हो गया। फिर 15 साल तक अगर आप देखो तो उमार के जस्ट नीचे ये काम करता था बरादर जो है, चीफ डेप्यूटी के तौर पर। 1996 से 2001 के बीच में जब taliban पावर में था तो बरादर एक प्रकार से प्रोविंशियल गवर्नर की तौर पर था और डेप्यूटी मिलिट्री चीफ भी था। उसके बाद आपको पता है 2001 में यूएस का इन्वेजन हो जाता है और ये जो taliban है उसकी पूरी लीडरशिप पाकिस्तान के अंदर चली जाती है, वहां पर पनाह ले लेती है अपने आप को सेफ रखने के लिए, क्योंकि afghanistan के अंदर यूएस पूरी तरह से इन्वेड कर देता है। तो बरादर जो है वो एक प्रकार से फोर फ्रंट में आ जाता है, उमार पीछे हो जाता है। उसके बाद अगर आप देखोगे जो डे टू डे ऑपरेशन है, चाहे लीडरशिप की मीटिंग्स करवानी हो, मिलिट्री काउंसिल्स होनी हो, जो भी कुछ है आपका, वो बरादर के द्वारा डे टू डे ऑपरेशन देखा जाता है। उमार कहीं ना कहीं पीछे चला जाता है। उसके बाद देखिए क्या होता है, 2009 में जो बरादर है वो afghanistan सरकार से पीस टॉक करना चाहता है। एक चीज मैं आपको और बता दूं कि जो बरादर है वो एक वो थोड़ा सा मॉडरेट माना जाता है बाकी तालिबानियों के मुकाबले। कंपैरेटिव मैं बता रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई बहुत अच्छा है ऐसा कुछ, लेकिन कंपैरेटिवली थोड़ा सा मॉडरेट माना जाता है पीस टॉक वगैरह को लेकर। तो 2009 में उसने पीस टॉक के लिए आह्वान किया afghanistan सरकार ने, लेकिन उसी वक्त क्या होता है कि पाकिस्तान की जो अथॉरिटीज हैं वो बरादर को अरेस्ट कर लेती है 2010 में और 2018 तक उसको जेल में रखती है। लेकिन एक बहुत ही सरप्राइजिंग मूव था, क्योंकि ज्यादातर यही देखा जा रहा था कि पाकिस्तान जो है वो taliban को पनाह देता है, चीफ स्पॉन्सर है एक प्रकार से, तो वो बरादर को कैसे अरेस्ट कर लिया। आगे चलकर पता चलता है कि देखिए पाकिस्तान इसलिए अरेस्ट कर लिया क्योंकि पाकिस्तान का जो इन्फ्लुएंस है afghanistan के अंदर वो कम हो रहा था और पूरे पीस टॉक को वो खत्म करना चाहता था पाकिस्तान, और इसी की वजह से कहीं ना कहीं बरादर को अरेस्ट किया गया पाकिस्तान के द्वारा। तो ये आगे चलकर हमें पता चलता है। और क्योंकि बरादर जो है वो अरेस्ट हो गया था, इसकी वजह से जो पूरा पीस टॉक है वो भी कोलैप्स हो गया और जो नए taliban की लीडरशिप है वो उभर कर आ रही थी और पाकिस्तान उनके साथ ज्यादा क्लोज हो रहा था। तो I hope कि ये रिलेशन भी आप समझ रहे होंगे। आगे चलकर अमेरिका बहुत ज्यादा प्रेशर डालता है पाकिस्तान पे कि 2018 में आप बरादर को रिलीज कर दो ताकि पीस टॉक चालू हो सके। तो फाइनली पाकिस्तान 2018 में बरादर को रिलीज कर देता है और उसके बाद जो पीस टॉक है दोहा के अंदर वो स्टार्ट हो जाता है और बरादर जो है एक प्रकार से चीफ नेगोशिएटर बन जाता है Taliban की तरफ से। और इसी की वजह से आप देखोगे फाइनली फरवरी 2020 में डोनाल्ड ट्रंप मतलब अमेरिका की तरफ से और Taliban के बीच में एक एग्रीमेंट होता है कि किस प्रकार से ट्रूप्स का विड्रॉल वगैरह होगा, जो भी कुछ है वो तो आपको पता ही है, फिर 2020 के बाद जो भी कुछ अभी तक हुआ है। और जैसे ही एग्रीमेंट होता है डोनाल्ड ट्रंप पहले अमेरिका के राष्ट्रपति बन जाते हैं जिन्होंने Taliban के किसी लीडर के साथ बातचीत की हो, एक फोन कॉन्वर्जेशन होता है दोनों के बीच में, और ये चीज आपको यहां पर देखने को मिलेगा। तो ये पूरा मामला है। अभी देखते हैं कि थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त क्या Taliban अलाउ करता है, क्योंकि Taliban ने तो पूरी तरह से मना कर दिया है, तो किस तरह से लोगों को वहां से निकाला जाएगा एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। लेकिन अभी के लिए जो, जो भी सीक्रेट मीटिंग्स वगैरह थी उसके बारे में जानकारी आपको मिल गई होगी। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन afghanistan की बाउंड्री से रिलेटेड है, आपको बताना है कि इन चार देशों के साथ कौन सा ऐसा देश है जिसका afghanistan की बाउंड्री शेयर नहीं करती है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप UPSC किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, simply you have to download our app और वहां पर जाकर आप सारे कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.